I've never had an orgasm.
हाँ, और ऑर्गेज्म होगा भी कैसे? अगर एक गाड़ी के दस ओनर होंगे तो पिकअप तो कभी ना कभी खराब होगी ना। ये तो साइंटिफिकली भी प्रूवन है कि अगर तुम अपने नाइट क्लब में मल्टीपल स्टैग एंट्रियां दोगे तो ओवर टाइम तुम्हारा कैपेसिटी टू ऑर्गेज्म रिड्यूस हो जाएगा। लेकिन साइंस में किसको पढ़ना है यार, हमारे को लौंडों को करना है शेम, बनानी है पिक्चर, भटकाना है सत्रह अठारह साल की लड़कियों को, उसमें काम पे ध्यान दो यार।
तो चिपकी हुई थी उसके साथ।
चिपकी तो ये प्रोफेसर के साथ भी थी,
हाँ, और अर्जुन के साथ भी, और वो रबड़ी वाले के साथ भी थी।
राहुल के साथ भी थी।
इस फिल्म के लॉजिक के हिसाब से एक strong, independent, sexually liberated and unapologetic woman होने के लिए तुम्हारे मुश्किल से मुश्किल मुश्किल से मुश्किल आधा दर्जन सेक्सुअल पार्टनर्स होने चाहिए और उन आधा दर्जन सेक्सुअल पार्टनर्स में से आधे लौंडों को तुम्हारे को कंसिस्टेंट बेसिस पे शेम करना है अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर।
मुश्किल से मुश्किल मुश्किल से मुश्किल।
ये बेसिक रिक्वायरमेंट है अगर तुम्हारे को डिप्लोमा इन सूडो फेमिनिज्म करना है, फार्म भरने से पहले सोच लेना।
Best way to smash patriarchy is to achieve something.
हाँ भूमि, मैं भी चलूंगा तुम्हारे साथ पेट्रियार्की को स्मैश करने, दोनों स्मैश करके पेट्रियार्की की नारियल की चटनी निकाल देंगे। और भूमि, किसी को हम ये बिल्कुल नहीं बताएंगे कि तुम्हारी बॉलीवुड की डेब्यू फिल्म के डायरेक्टर थे शरद कटारिया, सेम फिल्म के प्रोड्यूसर्स थे आदित्य चोपड़ा और मनीष शर्मा। बालाजी टेलीफिल्म्स जो की प्रोड्यूसर्स हैं thank you for coming के, वो कंपनी को फाउंड किसने किया था? जितेंद्र ने। और साथ ही thank you for coming के जो को प्रोड्यूसर्स हैं उस कंपनी का नाम है ए के एफ सी, यानी कि अनिल कपूर फिल्म कंपनी। रिया कपूर क्या है? एक डायरेक्ट प्रोडक्ट है नेपोटिज्म का, और उनकी फैमिली में वो नेपोटिज्म कहां से शुरू होता है? उनके पेट्रियार्क से, उनके बाप से, ही हिम से। And the same case applies to whom? To Ekta Kapoor. तो जल्दी करो भूमि, स्कूटी स्टार्ट कर दी है मैंने, जल्दी बैठो, पेट्रियार्की को स्मैश करने निकलना है। हट जाओ भाई, भूमि आ रही है स्मैशिंग करने के लिए, हट जाओ।
70% women in the world never orgasm their whole lives, क्योंकि 90% आदमियों को करना ही नहीं आता है।
मर्दों को सेक्स करना नहीं आता, और पिक्चर में इसी बात को बड़ी ही कन्वीनियंटली बार बार रिपीट करा गया है क्योंकि इनको चाहिए मर्द जॉनी सिंस जैसा। लेकिन यहीं पर रोल रिवर्सल कर लो और सोचो अगर एक लड़का इस फिल्म के अंदर ये बोल देता कि मुझे मोटी मैं कालू टिक्की जैसी लड़कियां बिल्कुल नहीं पसंद जो बाजरे की बोरी की तरह बस पड़ जाती हैं बिस्तर पे और एक्टिवली सेक्स में पार्टिसिपेट नहीं करती, तो सोचो अधेड़ उम्र की सिंगल सूडो फेमिनिस्ट महिलाएं इस फिल्म के साथ ट्विटर पे कितना भयंकर बीडीएसएम करती।
All the social conditioning and patriarchal conditioning that generally the society has. I was complexed about the way I looked, and just growing up, I hated everything about myself.
I hated everything about myself. अरे भूमि दिमाग से घूमी, इसको बोलते हैं going through teenage and puberty. Every teenager and even girls and boys in their early twenties go through major physical and psychological changes, जिसकी वजह से the feeling of self doubt and self hatred common होता है इस एज के अंदर। इसमें की कहां से आ गई? क्या तुम्हारे सोचने समझने के चेक बाउंस हो रखे हैं या दिमाग किश्तों पर है तुम्हारा Bhumi?
You can't wait for marriage to think that that's really your destination.
Yes Riya, marriage is nobody's destination and Sonam Kapoor realizing the fact कि उसके बॉलीवुड करियर के टोबू साइकिल की चेन अब उतर चुकी है एंड आनंद आहूजा का नेटवर्थ लगभग 4000 करोड़ रुपए है, तो तुम्हारी खुद की बहन इस मैरिज के डेस्टिनेशन पे बैठकर अपने पति की एस्टैब्लिशमेंट के नॉन स्टिक तवे पे अपनी बेफिक्री की जिंदगी के पराठे सेक रही है। So Riya, think twice before you question the construct of marriage, because marriage can mean differently to different people, your sister being the top most example of it.
अरे यार शादी कोई अचीवमेंट नहीं है पहली बात।
Choosing the right person to marry and then carrying out a successful marriage is one of the biggest achievements in life for every man and every woman by every real world logic. But जब तक ये pseudo feminists marriage के इंस्टीट्यूशन पे लुक डाउन अपॉन ना करें, जो लोग मैरिड हैं 30 से नीचे हैं उनको ये ना बताएं, ये तानाकशी ना करें कि भैया हमने तो कोई शादी नहीं करी, हम तुमसे ज्यादा सुखी हैं, हम तुमसे ज्यादा सुपीरियर हैं, तब तक इनको एम्पावर्ड फील नहीं होता।
Proud of myself also that I'm over 30 and unmarried.
If you are 30 and unmarried, great, more power to you. लेकिन इसको ऐसे शो ऑफ मत करो कि ये कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट है, तुमने कोई मेडल ऑफ ऑनर जीत लिया हो। और साथ ही ये फॉल्स वर्च्यू सिग्नलिंग मत करो कि भैया अगर कोई 30 का है या 30 से नीचे है और वो मैरिड है तो मैं उससे सुपीरियर हूं क्योंकि मैं अनमैरिड हूं।
Women's movies या कभी भी ऐसे कोई टॉपिक आता है तो they also feel that we are hating on them.
Targeted और आइसोलेटेड तो हम तब फील करेंगे ना जब ताइवानी बंदरों के नहाने की फुटेज जैसी फिल्म को कोई देखेगा। मुश्किल से मुश्किल, मुश्किल से मुश्किल, पांच लोगों ने इस आंखों को चुंधिया देने वाले चंद्र ग्रहण को थिएटर में जाके देखा होगा, जिन पांच में से एक बदकिस्मत मैं हूं और बाकी चार गुरबती होंगे तुम्हारे 12 प्रोनाउन वाले दोस्त जो तुम्हारे हर चुतियापे पे गूगल या क्वीन ये कर देते होंगे।
मुश्किल से मुश्किल, मुश्किल से मुश्किल।
हाय गाइस, मैं हूं शांतनु और ये चीज मैंने फोर मोर शॉट्स के रिव्यू में भी कही थी, एक बार फिर कह देता हूं कि भैया जेंडर न्यूट्रल अगर कोई चीज है तो वो है टॉक्सिक बिहेवियर। एक औरत भी टॉक्सिक हो सकती है, एक आदमी भी टॉक्सिक हो सकता है। Thank you for coming self love और फेमिनिज्म के नाम पे ग्लोरीफाई और सेलिब्रेट तो करता ही है टॉक्सिक और इमोरल बिहेवियर को, but more dangerous than that is the fact कि ये इस बिहेवियर को नॉर्मलाइज करना चाह रहा है amongst the young growing women. तो बस आज इन्हीं भटकी हुई काम वासना की इच्छा में लिप्त अधेड़ उम्र की वर्च्यू सिग्नलिंग करती सूडो फेमिनिस्ट्स को हम रास्ता दिखाएंगे ऑनेस्टली सेइंग में। There's so much wrong in this film on so many levels, लेकिन मैं सबसे पहले शुरू करूंगा सबसे माइंड बॉगलिंग चीज से, जो है कि इन्होंने अपने पूरे के पूरे पिक्चर के नैरेटिव में, पूरी वर्च्यू सिग्नलिंग में बच्चों तक तो नहीं छोड़ा, और मैं तुम्हें बताता हूं कैसे। फिल्म के क्लाइमैक्स में भूमि पेडनेकर एक स्कूल के ऑडिटोरियम में 14 से 15 साल के बच्चों के सामने पेट्रियार्की को लेके एक बहुत ही स्टूपिड सी स्पीच देती है। भूमि की ये स्मैश द पेट्रियार्की वाली स्पीच से एग्रेवेट होके 14 से 15 साल के लड़के और लड़की जो ऑडियंस में बैठे होते हैं उनमें से एक लड़की खड़ी होती है और ये बोलती है कि मुझे नहीं पहननी ब्रा।
कोई मुझे यह बताएगा कि एक तेरह चौदह साल की बच्ची के अंडरगारमेंट से पेट्रियार्की का क्या लेना देना है?
Best way to smash patriarchy.
फिर इसी क्राउड में से तेरह पंद्रह साल की एक और लड़की खड़ी होती है और वो बोलती है नहीं करना मुझे पैरी पौना, यानी कि नहीं छूने मुझे अपने से बड़ों के पैर। कोई मुझे यह बताएगा कि पैरी पौना करने में या पैर छूने में, which is actually a token of respect to your elders, और हमारे कल्चर में तो जब भी लड़कियां पैर छूने जाती हैं तो बड़े रोक देते हैं और बोलते हैं कि लड़कियां पैर नहीं छूती। It's a simple basic token of respect. इससे पेट्रियार्की का क्या लेना देना है?
Best way to smash patriarchy.
Picture के स्टार्टिंग शॉट में बच्चों का प्ले चल रहा होता है, एंड बाय बच्चे I mean जो बच्चे इसमें दिखाए गए हैं इस वाले शॉट के अंदर वो ज्यादा से ज्यादा छह से आठ साल के होंगे, इससे ऊपर के नहीं होंगे। अब इतने छोटे बच्चों को तुम क्या समझाते हो? तुम उनको गुड टच और बैड टच बताते हो ना, या फिर तुम्हारा तुम उनको ये बताते हो कि भैया सेक्स क्या होता है और इंटरकोर्स क्या होता है। इस वाले पूरे के पूरे शॉट में प्ले चल रहा होता है और सपोजिटली भूमि की जो छोटा रोल प्ले कर रही होती है लड़की, वो आती है एंड समहाउ she says कि नहीं ऐसे बच्चे नहीं पैदा होते, बच्चे सेक्स से पैदा होते हैं। Can you please let kids be kids? There is a reason why sex education is only introduced in the mid-teens. ये मोरल पुलिसिंग नहीं है, ये बेसिक लॉजिक और कॉमन सेंस वाली बात है। पिक्चर में सेक्स कर लिया लड़की ने, सिगरेट पी ली, शराब पी ली, लेट नाइट पार्टी कर ली, नोबडी गिव्स अ डैम, करो जो करना है, but let the kids be kids, keep them out of it. Screen play कहानी के बारे में तो कोई बाद में बात करेगा, पहले बात कर लेते हैं इस पिक्चर के डायरेक्टर की मेंटालिटी की। और जिसने इसका स्क्रीन प्ले लिखा है उसको लिखते हुए ये समझ नहीं आ रहा था कि ये कितना गलत है।
हर राजकुमारी की वही एक कहानी होती है।
भूमि ड्रंक अपने घर के अंदर एंटर करती है, विच इज कंप्लीटली फाइन, और आके ये देखती है कि उसकी मां जो पहले से ही ड्रंक है पार्टी कर रही है अपने बॉयफ्रेंड के साथ। देन भूमि का मूड खराब होता है, उसकी मां उसके पीछे पीछे जाके किचन में उससे ये बात पूछती है कैसी रही तेरी रात उस करण के साथ। इन रिस्पॉन्स टू दिस भूमि कहती है कि नहीं आपकी जितनी रोमांटिक नहीं रही। मैं यहां पे ये नहीं कह रहा कि single parent should not move on and get into new relationships, they must, it's their right to do so. But हमारे कल्चर में एक शर्म का छोटा सा पर्दा होता है ना कि मां या बाप अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के सामने, अपने बच्चों के सामने ड्रंक होकर पार्टी नहीं करते, तो उसको सटली भी तो दिखाया जा सकता था ना। Just because you wanted to show कि भूमि की मां कितनी स्टॉन्च फेमिनिस्ट है, you made her look absolutely ridiculously idiotic.
चालीस में भी कर सकती है, अंडे फ्रीज करा ले।
अगर एक लड़का लड़की शादी कर रहे हैं, अपने दोनों ने अपने पास्ट को पीछे छोड़ दिया है, तो दोनों का एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो एक दूसरे का रिस्पेक्ट करें। इस पिक्चर में रोका चल रहा होता है भूमि पेडनेकर का एक बहुत ही शरीफ और बड़े अच्छे लड़के से जो उससे बहुत प्यार करता है, and this woman invites all the men she has slept with in the past 30 days to her रोका। उस रोके की पार्टी में इसका पति इसके साथ डांस कर रहा है और ये दारू पी के हर उस बंदे से, अनिल कपूर से, करण कुंद्रा से और एक दो और है लफंडर, उनके साथ जाके हाथ मिलाती है and she is at the same time fantasizing कि मैं अपने रोके की रात पे अगर इनके साथ सेक्स करूंगी तो कैसा लगेगा। How is this comedy? Can somebody tell me how is this suppose to insinuate a laugh?
जीवन ही था कन्नू, तो चिपकी हुई थी उसके साथ।
जो इस पिक्चर की फंडामेंटल स्टोरी भी है वो ये है कि वो जितने भी लड़कों के साथ सो रही है वो उसको ऑर्गेज्म नहीं दिला पा रहे हैं। लेकिन पिक्चर के एंड में तुम्हारे को ये पता चलता है कि Bhumi madam climax self stimulation से ही रीच कर सकती हैं।
अरे घुंघरू टूट गए टीना।
तो यहां भूमि के कैरेक्टर को एक मेडिकल प्रॉब्लम है जो बहुत कॉमनली देखी जाती है उन मर्द और औरतों में जो सेल्फ स्टिमुलेशन काफी ज्यादा करते हैं and when they actually get into the act of having sex वो क्लाइमैक्स रीच नहीं कर पाते। लेकिन यहां पे क्या करा है, इतनी गंदी स्टोरी लिखी गई है, इतना बेकार स्क्रीन प्ले है पिक्चर का कि इन्होंने इस मेडिकल इशू को समहाउ रिलेट कर दिया पेट्रियार्की से। हस्त मैथुन की एडिक्शन से, सेल्फ स्टिमुलेशन की एडिक्शन से पेट्रियार्की का क्या लेना देना है? क्या कहानी लिखी है भाई ये पिक्चर की, क्या हगाई है इस पिक्चर को जो लड़कियां सेलिब्रेट कर रही हैं और बोल रही हैं कि बहुत ही बढ़िया पिक्चर है, उनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स मैं तुम्हारे को बता देता हूं। नंबर वन, पैंतीस से चालीस साल की हैं, अनगिनत ब्रेकअप हो चुके हैं, सिंगल है, अच्छे प्यार करने वाले लड़कों को लात मार चुकी हैं एफ बॉयज के लिए, और जब एफ बॉयज ने इनको लात मार दी तो ये पूरी दुनिया में ये घूम के बोलती हैं I am independent, I am a feminist और रिलेशनशिप्स ओवररेटेड हैं, मुझे शादी नहीं करनी। फीचर नंबर टू, अपने आप को बड़े प्राउडली कैट मामा या डॉगो मामा बोलती हैं क्योंकि इनके साथ एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में एक बेजुबान जानवर ही रह सकता है। फीचर नंबर थ्री, घर वाले या फिर बूढ़े बुजुर्ग इनके फायदे की कोई लॉजिकल बात कर दे तो इनके कपड़ों में आग लग जाती है और तुरंत ये उनके एंटी हो जाते हैं और कहते हैं कि भाई घर वाले हमारे को जज करते हैं। And last but not the least, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आके इस पिक्चर को डिफेंड करेंगी और मेरे को बोलेंगी बट हर्ट। <laughs> अनिल कपूर इस पिक्चर के अंदर भूमि पेडनेकर के पोटेंशियल शुगर डैडी प्ले कर रहे हैं। इनफैक्ट वो उसको ये भी कहता है कि भूमि तू मेरे से शादी कर ले, सेक्स तो हम कर ही रहे हैं, बस मेरी एक बेटी है जो तेरे से थोड़ी छोटी है। एंड माइंड you, यहाँ पे अनिल कपूर के कैरेक्टर और भूमि पेडनेकर के कैरेक्टर के अंदर पैंतीस से चालीस साल का डिफरेंस है। And not only does he sleep with Bhumi's character, he also sleeps with Shehnaaz's character in the story. अगर तुम किसी बेवकूफ से भी पूछोगे ना, वो तुम्हारे को ये बता देगा कि अगर ओनली फैंस वर्चुअल प्रोस्टिट्यूशन है तो having a sugar daddy is solicited prostitution. और ये वहां पे भी नॉर्मलाइज कर रहे हैं कि लड़कियों के लिए शुगर डैडी होना बिल्कुल ठीक है।
मैं कनिका जी का प्लस वन।
मैं उनका माइनस वन।
नाउ कोई तुम्हारे को ये नहीं बोल रहा है कि बाय द बुक जो डेफिनेशन है फेमिनिज्म की उसके ऊपर फिल्म बनाओ, but at least as audience who you expect to pay money to watch this garbage, we expect you to not normalize immoral behavior. मैंने पूरे रिव्यू में कहीं भी ये कॉल आउट नहीं किया कि इतनी बार सेक्स हो गया तो दारू पी ली तो सिगरेट पी ली तो भैया इमोरल हो गई लड़की, because that's not how I look at things. But apart from this, everything else in this film is shallow, is completely toxic and tries to normalize this behavior in teenage women. Bhumi is a very capable actress. हम सबने ये देखा है and I completely fail to understand what made her sign this film in 2023. दिमाग खराब हो गया ना सुन के, थोड़ा सा ठीक कर लो। साहिल खट्टर, the OG YouTuber Sahil Khattar के साथ मैं इस बार ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट पे बैठा, रिलीज हो चुका है ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट चैनल पे ये वाला वीडियो। टीजर देखो, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना।
मैं बॉम्बे जा रहा हूँ, एक रियलिटी शो में सिलेक्शन हो गई है मेरी। <laughs> माय पेरेंट्स लाइक सिलेक्शन हो गई मेरी, सिलेक्शन हो गई।
मेरी सिलेक्शन हो गई है।
बाहर ना बॉलीवुड नाम ले दो ना, सामने वाले आदमी लगता है अच्छा सेक्स करते होंगे सारे एक दूसरे के साथ। <laughs>
इतना बड़ा मैसेज था रणवीर सिंह का, कहता कि ब्रो आज तो तूने रुला दिया, ऐसा लग रहा है कि हम रियल में ही वर्ल्ड कप जीत गए हैं।
भाई पॉर्न सभी देखते हैं यार, कौन नहीं देखता? मैं जॉनी सिंस देखता हूँ, मेरे को लगता है मैं ही हूँ। अगर इंडिया में कोई जॉनी सिंस की बायोपिक करेगा तो मैं।
If having small boobs can be an issue for you, balding can be an issue for us.
And we gotta do it something like this. This, this, this.
तो भैया in all seriousness absolute garbage fest है ये पिक्चर। मेरे हिसाब से 2023 की one of the worst films है। और यार shehnaaz gill का सबसे पहले roast मैंने करा था, लगभग हाफ अ मिलियन व्यूज हैं उस वीडियो के ऊपर। Thank you for all that love and support. अगर तुम्हारे को एक और पार्ट टू चाहिए shehnaaz gill roast का, जहां पे मैं roast करूंगा, इसके डबल स्टैंडर्ड्स को कॉल आउट करूंगा जैसे मैंने पहली वीडियो में किया था, तो कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करते जाना। ऑनेस्टली सेइंग पॉडकास्ट को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मामा मियां लजानिया पप्पी बाय बाय। पेन से हाथ निकाल लो।